Hello guys, welcome back to my channel. और आज हम पहली बार इस वीडियो में Lenovo Monitor का एक आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाले हैं। ये है आपका Lenovo Monitor L27i-40। ये अभी लेटेस्ट लॉन्च हुआ है, तो इसके बारे में हम आप, मैं आपको बता देता हूँ। ये 27 इंच में आएगा, जो कि फुल एच डी डिस्प्ले है और 100 हर्ट्ज के Refresh Rate के साथ आएगा दोस्तों ये। और सबसे खास बात यह है कि इसमें आपको स्पीकर भी मिलने वाले हैं। और ये देखिए, ये आई सेफ और टीयूवी सर्टिफाइड लैपटॉप आपका सॉरी मॉनिटर है, तो यानी आपकी आंखों पे स्ट्रेस भी नहीं पड़ने वाला है। तो चलो इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करते ही यहाँ पर मैं आप देख सकते हो ये स्टैंड है और बहुत स्ट्रॉन्ग स्टैंड है दोस्तों ये, क्योंकि ये आपका मेटल का स्टैंड है। तो बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त होने वाली है इसके स्टैंड की। इधर आपको पावर केबल दिख जाएगा, ये देखो ये पावर केबल है जो डायरेक्ट कनेक्ट हो जाएगा। और उसके बाद जो दूसरी केबल आप देख रहे हैं ये, ये आपकी HDMI केबल है, तो मैं इसे कनेक्ट करके भी दिखाऊंगा। और इसके अलावा आपके, आपको इसके साथ जो मिल रहा है वो है स्टैंड, जो स्टैंड के ऊपर ये हाइट बढ़ाने के काम आएगा। हम इसको भी लगाएंगे तो आप देख सकते हो इसकी भी क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है और लुक भी बहुत अच्छा दिया हुआ है। बाकी आपका यूज़र मैनुअल है, इसमें आपका दिखा रहा है कि किस तरह से आप इस स्टैंड को मॉनिटर से कनेक्ट कर सकते हो, तो वो मैं आपको फिजिकली करके ही दिखाऊंगा। बाकी ये आपको एनर्जी स्टार वगैरह इसको मिला हुआ है, तो ये उसकी स्टिकर है, आप देख सकते हो। और मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ, इसके साथ एक स्क्रू भी आएगा। ये देखिए ये स्क्रू है जो मैं आपको दिखाऊंगा ये कहाँ लगेगा। तो ये देख सकते हो आप, ये प्रॉपर एसेसरी जो उसके साथ आती है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ मॉनिटर। ये वो मॉनिटर दोस्तों, इसको मैंने अभी उल्टा कर रखा है ताकि मैं स्टैंड कनेक्ट कर सकूं। ये जो कलर आप देख रहे हो ये क्लाउड ग्रे कलर आता है दोस्तों, क्लाउड ग्रे कलर है ये। और फिनिशिंग आप देख सकते हो बहुत सुपीरियर है। और ये जो आप पीछे चार होल देख रहे हो, ये आपका वॉल माउंट किट है। वॉल माउंट किट आप इसमें ऐड कर सकते हैं 100 एम एम का। इधर आपको ऑडियो जैक मिल जाएगा, दूसरी तरफ ये आपका ऑडियो जैक हो गया, फिर आपका वीजीए पोर्ट हो गया, और आगे दो HDMI Port है। तो यानी इससे आप दो सिस्टम कनेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा कैसे। यहाँ आपकी पावर कॉर्ड लग जाएगी। और साइड में आप जो देख रहे हो ये दो बटन, ये आपको पूरी सेटिंग आपको एडजस्ट करने के काम आएगी। तो वो मैं आपको करके भी दिखाऊंगा ये कैसे ये बटन काम यूज आएगा आपको। ये देखो सर, फिनिशिंग देखिए आप, बहुत अच्छा है। आपको पीछे बेजिंग भी है, Lenovo का लोगो लगा हुआ है। तो चलिए स्टैंड लगाते हैं। तो स्टैंड को पहले इस तरह से आपको अंदर डाल लेना है, जो आपका सिंगल रॉड थी, और आराम से जब अंदर डल जाए तो एक होल है आपको ठीक ऊपर, ये देखो इसमें जो एक सिंगल स्क्रू मैंने आपको दिखाया था वो आपको अपने हाथों से ही टाइट कर देना है। आपको किसी स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत नहीं है इसमें। बहुत सिंपल तरीके से आप इसे टाइट कर सकते हो। तो ये आपका टाइट हो गया, ये देख सकते हो। और ये आप वर्टिकल हॉरिजॉन्टल करने के लिए है, टिल्ट करने के लिए है ये।
सॉरी ये वर्टिकल हॉरिजॉन्टल नहीं होगा, ओनली टिल्ट होगा। और ये आपका मेटल का स्टैंड है, इसके भी हम यहाँ पर यहाँ पर इसको लगा देते हैं। तो ये देखो, ये बड़े आसानी से यहाँ पर ये स्टैंड लग गया और इसके पीछे भी एक स्क्रू है, तो वो स्क्रू को मैं अभी टाइट कर देता हूँ। ये देखो, ये स्क्रू है, इसको मैंने अभी ये टाइट कर रहा हूँ, ये टाइट हो गया है। तो अब इसको देखते हैं सामने से दोस्तों, ये कैसा दिखता है। ये देखो दोस्तों, तो ये है आपका Anti-glare 27 इंच में फुल एच डी Monitor. और इसमें आपको देखो यहाँ देख सकते हो काफ़ी सारे फीचर्स यहाँ मेंशन है, जैसे कि फुल एच डी, 100 हर्ट्ज की Refresh Rate, अल्ट्रा स्लिम और दो स्पीकर हैं तीन वाट के, तीन तीन वाट के दो स्पीकर है। ए एम डी फ्री सिंक का भी फीचर्स इसमें दिया हुआ है दोस्तों। तो ये बहुत इस डिस्प्ले की खास बात है। इस Monitor में आपको तीन साल की वारंटी मिलती है डायरेक्ट Lenovo से दोस्तों। और ये जो आप देख रहे हो स्टैंड में ये कट, ये आपको मोबाइल होल्ड कर सकते हैं इस स्टैंड में, तो बहुत अच्छी खास बात है इसकी। ये ये देखो आप इसका लुक बहुत स्लिम है ये आपका Monitor. इसकी वेट की बात कर लें दोस्तों, तो ये टोटल आपका स्टैंड के साथ 4.3 केजी वेट में आता है ये। ये नीचे आप जो देख रहे हो ये पावर बटन है नीचे की तरफ, ये देखो ये वाला, ये आपका पावर बटन है। इस तरफ बाकी सारे पोर्ट्स हैं। तो हमने इसको डेमो पे लगा लिया है दोस्तों। तो देखिए ये जो सबसे लास्ट में आप देख रहे हैं यही है वो Monitor जिसको अभी हम कस्टमाइज़ कर रहे थे। तो ये देख सकते हो आपकी स्क्रीन क्वालिटी बहुत अच्छी है, Anti-glare के साथ है। और यहाँ साइड में मैंने जो आपको बटन दिखाया था वो ये रहा। तो अब इस बटन का काम आएगा। अब इस बटन को प्रेस करके अब मैं आपको इसकी सेटिंग दिखाने वाला हूँ। तो जो सबसे ऊपर वाला बटन था वो मैंने प्रेस किया। प्रेस करते ही आपको ये मेन्यू खुल जाएगा जिसमें brightness, colour setting, basic setting, port setting आप देख सकते हो। डिस्प्ले मोड भी है इसके अंदर, वॉल्यूम कंट्रोल है, म्यूट कर सकते हैं। ये देखिए Brightness पे गए, बेसिक सेटिंग के अंदर Brightness, कॉन्ट्रास्ट, वॉल्यूम, ये सब फीचर मिल जाते हैं।
ये आपका नेचुरल डिस्प्ले है, आप ब्लूइश कर सकते हैं, रेडिश कर सकते हैं, sRGB कर सकते हैं। यहाँ देखो आपको यहाँ पर फ्री सिंक का फीचर मिल रहा है जो कि ऑटो पर अभी सेट है और HDMI 2 में मैंने ये आपको कनेक्ट किया हुआ है। इसमें आप जैसे आपके वहाँ सीसीटीवी Camera भी है और आप आपको अपना ऑफिस काम भी करना है तो इसमें आपको दोनों के HDMI Port connect कर सकते हैं और एक VGA भी दिया हुआ है। तो यानी इसमें दो डेस्कटॉप के को एक ही Monitor में देख सकते हो, या कोई एक सीसीटीवी Camera देख सकते हो, या आप अपना काम कर सकते हो, ऑफिस का सीपीयू कनेक्ट कर सकते हो। तो इसमें एक साथ दो काम हो जाते हैं। यहाँ पे मैं आपको एक सेटिंग और दिखा देता हूँ। यहाँ आप डिस्प्ले मोड में जाएंगे, देखिए यहाँ पर आप अगर स्टैंडर्ड मोड पे रखना चाहे, मूवी मोड पे, वेब पिक्चर मोड पे आप इसको रख सकते हैं डिस्प्ले को। ये बहुत अच्छा फीचर है। आपको ये Monitor कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताना, और पूरे स्पेसिफिकेशन देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा सकते हैं, वहाँ डिटेल है।